अगला अभ्यास। अगला अभ्यास है अधोलिखित वाक्येषु निर्देशानुसारं परिवर्तनम कुरुत, अर्थात नीचे लिखे हुए वाक्यों में निर्देशानुसार, निर्देश के अनुसार परिवर्तन करना है। अर्थात वाक्य भी दिए हुए हैं और साथ साथ अलग अलग वाक्यों के लिए अलग अलग निर्देश भी दिए गए हैं। तो जैसा निर्देश है उसके अनुसार हमें इन वाक्यों को क्या करना है, परिवर्तन करना है। यथा, जैसे एक उदाहरण दिया, प्रतिप्रिय मिच्छन्ति राजानः, यह वाक्य है और इस वाक्य को क्या करना है, यहां पर कोष्टक में दिया हुआ है। क्या दिया, एक वचने, अर्थात यह जो वाक्य है प्रतिप्रिय मिच्छन्ति राजानः, इसको एक वचन में परिवर्तित करना है। तो देखिए दो चीजें आपको देखना है, आप उस वाक्य में कर्ता का वचन क्या है इसको देख लीजिए और क्रिया का वचन क्या है इसको देख लीजिए। साथ साथ उसके पुरुष को भी आपको देखना है, कभी-कभी पुरुष को भी बदलने के लिए कहा जाता है। हो सकता है अभी अभ्यास जो हम देख रहे हैं इसमें कहीं पर हमें पुरुष को भी बदलने के लिए कहा जा सकता है। तो यहां हम देखते हैं राजानः शब्द देखते हैं तो राजा राजानौ राजानः, तो राजानः यह क्या है, बहुवचन का रूप है। इसी तरह से क्रिया रूप जो दिख रहा है प्रतिप्रिय मिच्छन्ति, इसमें जो छुपा हुआ दिख रहा है, मिला हुआ रूप है इच्छन्ति, इच्छ धातु है, इच्छति इच्छता इच्छन्ति, इस तरह से इसका रूप बनता है। तो इच्छन्ति ये जो क्रियापद है यह भी बहुवचन का है। तो वाक्य को जब हम एक वचन में करेंगे तो कर्ता बहुवचन है उसको एक वचन में करेंगे, क्रिया बहुवचन में है उसको भी हमें एक वचन में करना होगा। तो ऐसा कर दीजिए तो इस तरह से यह वाक्य जो है पूरा पूरा जो बहुवचन में है वो एक वचन में परिवर्तित हो जाएगा। आइए करते हैं। प्रति प्रिय मिच्छन्ति राजानः, यह वाक्य है, एक वचन में बदलेंगे तब क्या होगा, प्रति प्रिय मिच्छति राजा, हो गया। चलिए इसी तरह से अब जो वाक्य दिए जा रहे हैं साथ ही निर्देश भी कोष्टक में दिए गए हैं, उसके अनुसार से उन वाक्यों को हमें परिवर्तित करना होगा। वाक्य है क, सह प्रकृतेः शोभां पश्यति, इस वाक्य को बहुवचन में बदलना है। तो सह यह जो कर्ता पद, कर्ता पद है और यह एक वचन का है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, हमें बहुवचन में बदलना होगा। तो सह तौ ते, इसके लिए आपको शब्द रूप जो होते हैं वो याद करना होगा, जानना होगा। तो आप सभी जानते हैं, तो सह तद का रूप है, पुल्लिंग प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप है सह, इसका तात्पर्य होता है वह। तो सह प्रथम विभक्ति एक वचन, तौ द्विवचन और ते बहुवचन। तो सह का बहुवचन क्या हो जाएगा, ते। इसी तरह से पश्यति दृश्य धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। जब हम वाक्य को बहुवचन में बदलेंगे तो क्रिया का रूप जो है वो भी बहुवचन में होगा। तो दृश्य धातु लट लकार प्रथम पुरुष में रूप बनता है पश्यति पश्यतः पश्यन्ति। तो सह का बहुवचन हो गया ते और पश्यति का बहुवचन हो गया पश्यन्ति। इस तरह से इस इनका योग कर दीजिए, कर्ता को बहुवचन में बदल दीजिए और क्रिया को बहुवचन में बदल दीजिए और वाक्य को फिर लिख दीजिए। तो ते प्रकृतेः शोभाम पश्यन्ति, ये हो गया बहुवचन। तो इसी तरह से जो भी निर्देश दिए जाएँगे उसके अनुसार हम विभिन्न वाक्यों को परिवर्तित करते जाएँगे। आगे बढ़ते हैं। ख, अहम न जानामि, यह वाक्य है और इस वाक्य को हमको परिवर्तित करना है किसमें? मध्यम पुरुष एक वचने, मध्यम पुरुष एक वचन में इस वाक्य को बदलना है। तो अहम, यह जो इस वाक्य का कर्ता पद है, यह उत्तम पुरुष एक वचन का है। उत्तम पुरुष एक वचन का कर्ता पद होने के कारण से जो क्रियापद है वो भी उत्तम पुरुष एक वचन का क्रियापद यहाँ प्रयुक्त हुआ है। तो मध्यम पुरुष एक वचन का कर्ता पद हम जब लाएँगे तो क्या होगा वो? वो होता है त्वम। त्वम अहम न जानामि। तो मध्यम पुरुष एक वचन में हमको बदलना है। तो मध्यम पुरुष में क्या हो जाएगा? मध्यम पुरुष में त्वम न जानामि, जानामि उत्तम पुरुष का है, इसको हमको क्या करना है? मध्यम पुरुष एक वचन की क्रिया का रूप प्रयोग करना है। तो जानासि, त्वम न जानासि, ऐसा कर दीजिए तो यह हो गया, इसका रूप बदल गया, मध्यम पुरुष एक वचन का यह वाक्य बन गया। चलिए अगला वाक्य है ग, त्वम कस्य गृहजनम स्वगृहे रक्षसि। पाठ में आया है वाक्य। उत्तम पुरुष एक वचने, उत्तम पुरुष एक वचन में इस वाक्य को बदलना है। तो त्वम यह मध्यम पुरुष का कर्ता पद है, इसको उत्तम पुरुष एक वचन में बदलना है तो त्वम को क्या करना पड़ेगा? अहम करना पड़ेगा। तो अहम कस्य गृहजनम स्वगृहे, अब रक्षसी जो लिखा है इसको क्या करना है आपको? इसको उत्तम पुरुष एक वचन का क्रियापद बनाना है। तो क्या हो जाएगा? रक्षामि। अहम कस्य गृहजनम स्वगृहे रक्षामि। तो ऐसा कर दीजिए तो ये हो गया क्या? उत्तम पुरुष एक वचन में यह वाक्य परिवर्तित हो गया। अहम न जानामि, इसको मध्यम पुरुष एक वचने, मध्यम पुरुष एक वचन में बदलना है तो इसको क्या करना पड़ेगा हमें? अहम को मध्यम पुरुष एक वचन का कर्ता पद त्वम का प्रयोग करना होगा। न जानामि, जानामि को क्या करेंगे? जानसी, तो त्वम न जानसी, ऐसा करेंगे तो इस तरह से अहम न जानामि यह वाक्य जो है मध्यम पुरुष एक वचन में परिवर्तित हो जाएगा। रूप बनेगा त्वम न जानसी। घ। वाक्य है, कह इदम दुष्करम कुर्यात। इस वाक्य को प्रथम पुरुष बहुवचन में परिवर्तित करना है। देखिए, इस वाक्य को बहुवचन में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा? प्रथम पुरुष में। तो यहाँ पर पुरुष वाचक शब्द दिया है क्या? चंदन दासम कहते हैं तो यह कर्ता पद नहीं है, कर्ता पद यहाँ विलुप्त है। तो ऐसी स्थिति में वाक्य को जब हम प्रथम पुरुष एक वचन में बदलना है और कर्ता पद विलुप्त है, तब की स्थिति में क्रियापद को हम देखेंगे। क्रियापद से यह निर्धारित होगा कि यह वाक्य कौन से पुरुष और कौन से वचन का है। तो यहाँ क्रियापद है इच्छामि। तो मी का प्रयोग आमी आवाह आमा आप पढ़ते हैं, जानते हैं, लट लकार उत्तम पुरुष में इसका प्रयोग होता है, एक वचन का यह रूप है। और इसको क्या करना है? प्रथम पुरुष एक वचन में बदलना है। तो चूंकि कर्ता पद विलुप्त है तो कर्ता पद को विलुप्त रहने दीजिए, उसको छेड़ने की आवश्यकता नहीं है। तो चंदन दासम द्रष्टुम, अभी इच्छामि जो लिखा है, जो उत्तम पुरुष एक वचन का है, इसी को आपको क्या करना है? प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बनाना है। तो इच्छामि का रूप क्या हो जाएगा? प्रथम पुरुष एक वचन में इच्छति। तो चंदन दासम द्रष्टुमिच्छति, ऐसा कर दीजिए, हो गया। च राजपुरुषाः देशांतरम व्रजन्ति। इस वाक्य को प्रथम पुरुष पर प्रथम पुरुष एक वचने, प्रथम पुरुष एक वचन में परिवर्तित करना है। व्रजंत यह क्रियापद है और इसी तरह से राजपुरुषाः देख रहे हैं तो राजपुरुषाः भी क्या है? बहुवचन का पद है। राजपुरुषः, राजपुरुषौ, राजपुरुषाः, तो बहुवचन का रूप है। इसको क्या करना है? प्रथम पुरुष में ही रखना है। तो राजपुरुष या प्रथम पुरुष का तो शब्द है, लेकिन बहुवचन का, इसको एक वचन में करना है तो क्या हो जाएगा? राजपुरुषः देशांतरम। अब व्रजंती यह क्रियापद है जो बहुवचन में है, इसको क्या करना है? एक वचन में लेना है। तो रूप क्या हो जाएगा? व्रजति। तो राजपुरुषः देशांतरम व्रजति, ऐसा कर दीजिए तो ये क्या हो जाएगा? वाक्य जो है राजपुरुषाः देशांतरम व्रजंती जो है प्रथम पुरुष एक वचन में परिवर्तित हो जाएगा। रूप बनेगा राजपुरुषः देशांतरम व्रजति।
तो इस तरह से तरह तरह के प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं और पाठ्य संबंधित विभिन्न परीक्षाओं में, विभिन्न परीक्षाओं में रिक्त स्थान से संबंधित भी कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। कभी-कभी रिक्त स्थान में वाले प्रश्नों में वाक्य में कहीं पर भी का, कहीं पर का भी कोई भी शब्द विलुप्त कर दिया जाता है और उसको हमको लिखना होता है। तो कभी इसके लिए विकल्प दिया जाता है और कभी विकल्प नहीं भी दिए जाते हैं। तो पाठ को यदि हम भली भांति पढ़े हैं, जाने हैं, अध्ययन किए हैं, तो विकल्प नहीं भी दिए हैं, तब भी हम उनका रूप पाठ के आधार पर भर सकते हैं, या यदि विकल्प दिया है तो हमारे लिए सरल हो जाता है। तो आपको यह देखना होगा कि वहाँ पर कौन सी विभक्ति का, कौन से वचन का रूप प्रयुक्त होगा। यहाँ अभ्यास में देखते हैं, कोष्ठकेषु दत्तयोः पदयोः शुद्धम विकल्पम विचित्य रिक्त स्थानानि पूरयत। कोष्ठकेषु कोष्ठकों में दत्तयोः दिए गए पदयोः पदों में से शुद्धम विकल्पम सही विकल्प विचित्य चुन कर रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये कहा गया। देखिए, निर्देशों को समझना आवश्यक है। निर्देशों को यदि हम भली भांति समझ पाएंगे तब निश्चित रूप से हम सही उत्तर दे सकते हैं। तो यहाँ कोष्टक में जो विकल्प दिए गए हैं, अलग-अलग विकल्प दिए हुए हैं, उनमें से एक विकल्प सही है, उस सही विकल्प को चुन करके हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, परीक्षा में जब इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं तो कुछ बच्चों के द्वारा केवल रिक्त स्थान पर जो शब्द आता है केवल उसको बस लिख देते हैं। इतना लिखने, इतना करने से काम नहीं चलेगा। आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करने के लिए कहा गया तो वाक्य को आपको पूरा लिखना है और जहां पर वह रिक्त स्थान है वहां पर जो उचित शब्द आता है उसको आपको लिखते हुए वाक्य को पूरा करना है, तब आप पूरे अंक के भागीदार बनेंगे। आइए प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। क, रिक्त स्थान विना इदम दुष्करम कह कुर्यात्। फिर कोष्टक में दिया है चंदनदासस्य चंदनदासेन। अब यहां पर प्रयोग किसका होगा? तो विना लिखा है, तो विना योगे तृतीया, तो तृतीय विभक्ति से युक्त पद का प्रयोग यहाँ होना चाहिए। तो विकल्प जो दिया है उसमें से कोई सा शब्द है क्या? तो देखते हैं, हाँ, चंदन दासेन, यह जो शब्द है यह तृतीय विभक्ति युक्त है, इसलिए हम उसके साथ में इस वाक्य को पूर्ति करेंगे। तो चंदन दासेन विना इदम दुष्करम कह कुर्यात, चंदन दास के बिना इस दुष्कर कार्य को कौन कर सकता है।
ऐसा। आगे। ख। पुनः रिक्त स्थान। इदम वृत्तांतम निवेदयामि। गुरवे और गुरोह, ये दोनों पद कोष्टक में लिखे हुए हैं। अब यहाँ हमको देखना है कि कौन से शब्द का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो इदम वृत्तांतम निवेदयामि, इस वृत्तांत को निवेदन करता हूँ गुरवे या गुरोह। तो आपको ये देखना होगा क्या कि गुरवे, गुरु के लिए इदम वृत्तांतम निवेदयामि तो गुरवे इदम वृत्तांतम निवेदयामि, ऐसा। ग, आर्यस्य रिक्त स्थान अखंडिता में वणिज्या। कोष्टक में जो शब्द दिए हुए हैं वे हैं प्रसादात और प्रसादेन। आर्यस्य प्रसादेन अखंडिता में वणिज्या, ये चंदन दास का कथन है। तो आर्य के प्रभाव से मेरा व्यापार बाधा रहित है। तो यहाँ पर शब्द प्रयुक्त होगा रिक्त स्थान में प्रसादेन। घ, अलम रिक्त स्थान, फिर कोष्टक में शब्द दिया गया है कलहेन कलहात। तो अलम योगे तृतीया, अर्थात तृतीय विभक्ति का योग अलम के योग में होता है। तो अलम निषेधवाचक अव्यय पद है, तो अलम कलहेन, कलह से बचो या कलह मत करो। तो यहाँ पर शब्द आएगा क्या? कलहेन। ग, वीरः रिक्त स्थान बालम रक्षति। शब्द दिया गया है सिंहेन और सिंहात। तो वीरः सिंहात बालम रक्षति, रक्ष योगे पंचमी, अर्थात रक्ष शब्द के योग में पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो वीरः सिंहात बालम रक्षति, वीर जो है सिंह से बालक की रक्षा करता है। च, खाली स्थान रिक्त स्थान भीतः मम भ्राता सोपानात अपतत। कोष्टक में दिया हुआ शब्द है कुक्कुरेण कुक्कुरात।
तो भीतः भय या डर के अर्थ में पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। इसलिए यहाँ पर जो उत्तर होगा वो पंचमी विभक्ति युक्त पद होना चाहिए। तो यहाँ जो पद दिए गए हैं, कुक्कुरेण, इसमें तृतीय विभक्ति है और कुक्कुरात में पंचमी विभक्ति है। इसलिए उत्तर क्या होगा? कुक्कुरात। तो कुक्कुरात भीतः मम भ्राता सोपानात अपतत। अर्थात कुक्कुर से डरा हुआ मेरा भाई सीढ़ी से, सोपान कहते हैं सीढ़ी को, तो सीढ़ी से गिर गया या गिर पड़ा। अगला प्रश्न है छ, छात्राः रिक्त स्थान प्रश्नं पृच्छति आचार्यम आचार्येण। यहां प्रश्न क्या होगा? छात्राः, ध्यान दीजिएगा, बच्चा जो है आचार्य को प्रश्न पूछता है। शिक्षक जो है बच्चों से जब प्रश्न करते हैं वो अलग प्रश्न होता है, लेकिन बच्चे अपनी जिज्ञासा शांत करने के लिए आचार्य से या गुरु से प्रश्न करते हैं। तो इसलिए छात्राः आचार्यम प्रश्नम पृच्छति, छात्र आचार्य को प्रश्न पूछते हैं या आचार्य छात्र से प्रश्न करते हैं। अगला अभ्यास है अधोदत्तम मंजुषातः समुचित पदानि गृहीत्वा विलोम पदानि लिखत। अर्थात यहाँ मंजूषा में एक खंड बना दिया गया है और उस खंड में कुछ शब्द दिए हुए हैं। इन शब्दों से इसी को खंड जो बना गया है इसको कहा जाता है मंजूषा। तो इस खंड से समुचित पदानि गृहीत्वा उचित पद को चुनकर विलोम पदानि लिखत, विलोम पद लिखिए। किसके? अधोदत्तम, नीचे दिए हुए कुछ पद हैं, उन पदों के विलोम पद इस खंड से, इस मंजूषा से चयन करके हमें लिखना है। तो खंड में कौन कौन से शब्द दिए हुए हैं? वे शब्द हैं आदरः, असत्यम, गुणः, पश्चात, तदानीम और तत्र। इन शब्दों में से उचित पद, उचित विलोम पद का चयन करके हमें दिए हुए शब्द के सामने लिखना है।
तो वे शब्द हैं क, अनादरः। तो आपको यह देखना है कि अनादरः, इसका विलोम पद जो मंजूषा में दिया गया है, उसमें से कोई शब्द है क्या? तो अनादर कैसे बनता है? अनादर का विलोम आदर या आदर का विलोम अनादर। तो ऐसा कोई शब्द है क्या? हाँ है। तो लिख दीजिए, अनादरः का विलोम पद क्या है? आदरः। दोषः। दोषः का विलोम पद क्या है? दोष, गुण और दोष कहते हैं। तो दोष का विलोम गुण या गुण का विलोम दोष। तो दोषः जो कहा गया है, इसका विलोम पद गुण, ये मंजूषा में दिया है क्या? हाँ तो वहाँ से चयन करके लिखिए। तो दोषः गुण। पूर्वम। पूर्वम का मतलब होता है पहले। तो पहले का विलोम क्या होगा? बाद में। तो बाद में अर्थ में कोई शब्द यहाँ प्रयुक्त हुआ है क्या? देखिए, जो मंजूषा में शब्द दिए गए हैं, आदरः, असत्यम, गुणः, पश्चात, तदानीम और तत्र, इनमें से आदरः और गुण का चयन हमने कर लिया है। एक शब्द का चयन पुनः हम नहीं करेंगे और करना भी नहीं है आपको। तो पूर्वम का अर्थ होता है पहले, अब इसका विलोम पद होता है हिंदी में पश्च, बाद में। तो इसके अर्थ में संस्कृत में प्रयुक्त शब्द है पश्चात, मंजूषा में दिया हुआ है तो लिख दीजिए पूर्वम पश्चात। फिर सत्यम, सत्यम का विलोम, सत्य का विलोम क्या होगा था? असत्य, बिल्कुल सही। हाँ, तो सत्यम का विलोम क्या हो जाएगा? असत्यम। मंजूषा में दिया है क्या? हाँ दिया है, तो सत्यम के सामने लिख दीजिए सत्यम असत्यम। इदानीम, इदानीम मतलब होता है इस समय, तदानीम मतलब होता है उस समय या तब। तो इदानीम का विलोम तदानीम। अत्र मतलब होता है यहाँ और तत्र का मतलब होता है वहाँ। तो इस तरह से अत्र के आगे लिख दीजिए तत्र। तो इस तरह से देखिए, आदरः अनादरः आदरः, दोषः गुणः, पूर्वम पश्चात, सत्यम असत्यम, इदानीम तदानीम, अत्र तत्र। इस तरह से पाठ के आधार पर जो विभिन्न अभ्यास प्रश्न दिए गए हैं इनको हमने हल किया। अब आगे देखते हैं। उदाहरणम अनुसृत्य, उदाहरणम अनुसृत्य अधोलिखितानि पदानि प्रयुज्य पंचवाक्यानि रचयत। उदाहरण के अनुसार नीचे लिखे हुए पदों को प्रयुक्त कर पांच वाक्यों की रचना कीजिए। तो विभिन्न वाक्य दिए हैं, जैसे एक शब्द दिया, वाक्यों में प्रयोग करने के लिए विभिन्न परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। आवश्यक नहीं कि वे अव्यय पद ही हों, कोई भी पद दिया जा सकता है, उसको आपको वाक्य में प्रयोग करने के लिए कहा जा सकता है।
यथा, जैसे एक शब्द दिया है, निष्क्रम्य। निष्क्रम क्या, निष्क्रम्य का मतलब होता है निकल कर। तो इसका हमको क्या करना है? वाक्य में प्रयोग करना है। उदाहरण दिया है, शिक्षिका पुस्तक पुस्तकालयात निष्क्रम्य कक्षां प्रविशति। शिक्षिका पुस्तकालय से निकलकर कक्षा में प्रवेश करती है। तो इस तरह से यहाँ पर निष्क्रम्य का प्रयोग वाक्य में किया गया। तो इसी तरह से यहाँ जो अलग अलग वाक्य दिए हुए हैं, इनका हमको क्या करना है? वाक्यों में प्रयोग करना है। शब्द दिए हैं क, उपसृत्य। उपसृत्य का मतलब होता है पास में जाकर या समीप में जाकर। तो उपसृत्य, अब इसका वाक्य में प्रयोग करना है। तो छात्र शिक्षकम उपसृत्य पृच्छति। छात्र शिक्षक के पास जाकर पूछता है। प्रविश्य प्रविश्य का मतलब होता है प्रवेश करके। बालकः प्रविश्य वदति। बालक प्रवेश करके, या कहें बालकः गृहं प्रविश्य वदति, बालक घर में आकर पूछता है। द्रष्टुम द्रष्टुम का तात्पर्य होता है देखने के लिए या देखने योग्य। तो देखिए, देखने के लिए क्या क्या चीजें हैं, तो उस पर आधारित आप एक वाक्य का प्रयोग कर सकते हैं। अहम पर्वतम द्रष्टुम इच्छामि, मैं पर्वत देखने की इच्छा करता हूँ। इदानीम, इदानीम का मतलब होता है इस समय। इदानीम शरत कालः अस्ति, इस समय शरत काल चल रहा है, अर्थात इस समय शरद ऋतु चल रही है। अत्र, अत्र का मतलब होता है यहाँ, यह अव्यय पद है। अत्र अध्यापनम भवति, यहाँ अध्यापन हो रहा है। तो इस तरह से जो विभिन्न वाक्य दिए हैं उनका हमने वाक्यों में प्रयोग किया और इसी तरह से और अन्य वाक्य दिए जाएंगे, शब्द दिए जा सकते हैं, उनका विभिन्न वाक्यों में प्रयोग करने के लिए कहा जा सकता है। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने यह जो पाठ पढ़ा प्राणेभ्योपि प्रिय सुहृद, इस पाठ के आधार पर ये जो अभ्यास के प्रश्न अभी हमने हल किया, ये एक नमूने मात्र हैं। ऐसे ही तरह तरह के प्रश्न विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। हमने चूँकि भले पाठ का भली भांति अध्ययन किया है, इसलिए चाहे प्रश्न अभ्यास पर आधारित आए या पाठ से संबंधित कोई प्रश्न पूछा जाए, उसके लिए हम सभी तैयार हैं, क्योंकि पाठ का अध्ययन हमने सम्यक रूप से किया है। तो निश्चित रूप से आपने इस पाठ को समझा और पढ़ा और पाठ का जो उद्देश्य है, पाठ से जो मिलने वाली शिक्षा है, इसको भी हमने देखा और साथ ही संस्कृत के काव्यों में किस तरह से नाट्यांश हैं या नाटक आदि की रचना संस्कृत महाकाव्य में, संस्कृत में किया गया है, इसके विषय में हमने इस पाठ के माध्यम से परिचय प्राप्त किया। तो निश्चित रूप से इसके माध्यम से हम संस्कृत भाषा और साहित्य पर अपनी समझ विकसित करने में समर्थ हुए हैं। चलिए, अंत में सर्वेभ्यो नमो नमः।